आपको ये मत समझिए इस चीज़ को कि बहुत बड़ी जीत है या कुछ हार है। ना तो ये हमारी जीत है और ना ही ये दूसरे लोगों की हार है। ये सही मायने में तो जो संविधान है उसकी जीत है। बाबा साहब को 1932 में जब अधिकार मिले तब इतना विरोध यहाँ की शासक जातियों ने नहीं करा। जो ये फैसला एक अगस्त 2024 का जो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का आया, उसमें हमारे ही लोगों ने इसके विरोध में खड़े हो गए। जो DSC समाज के लोग पूछेंगे कि आप किस कौन सा संविधान लागू करना चाहते हो? बाबा साहब साहब के संविधान में तो सबके लिए प्रावधान है, हैं? और आप आपके संविधान में कौन, आपका कौन सा संविधान है जिसका विरोध, जिन ये सुप्रीम कोर्ट के निर्णय का जो आप विरोध कर रहे हो? संवैधानिक अधिकार है उसको तो आप मत, उसकी तरफ तो आप अपनी गंदी निगाह मत देखिए। ये जो दांत आपने अखरोट खा के पहने कर लिए हैं, वो कम से कम ये जो दूसरे समाज के लोग हैं इनका, इनकी तरफ तो मत जाइए, उनका खून चूसने की बात तो मत कीजिए आप। बेहतर है कि उन लोग भी, दूसरे लोग भी अखरोट खाएंगे तो उनके भी दांत आएंगे, उनके दांत आएंगे तो फिर वो भी अपना हक ठीक से खा पाएंगे और उनके भी दांत अच्छे हो जाएंगे तो वो आपके साथ खड़े हो जाएंगे।
दोस्तों नमस्कार, मैं विकास, आप देख रहे हैं Justice TV India। एक बार फिर से ADVOCATE RAMESH जी मेरे साथ मौजूद है। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने तमाम उन समीक्षा याचिकाओं को खारिज कर दिया है और साथ ही साथ वही फैसला अभी भी कायम है वर्गीकरण में जो फैसला एक अगस्त को उन्होंने सुनाया था। लगातार इसका विरोध हुआ, रिव्यू पिटीशन भी दाखिल हुई सुप्रीम कोर्ट में, लेकिन सुप्रीम कोर्ट अपनी बात पर अड़ा रहा और जितनी भी पिटीशन थी रिव्यू पिटीशन उन सभी को खारिज कर दिया। तो ADVOCATE RAMESH जी क्या कहेंगे, रिव्यू पिटीशन खारिज कर दी है सुप्रीम कोर्ट ने और DSC समाज में बड़ी खुशी की लहर है, कैसे देख रहे हैं आप इसको?
हाँ, ये जो फैसला सुप्रीम कोर्ट का आया, एक्चुअली मैं रिव्यू पिटीशन जो फाइल करी ना, एक अगस्त 2024 का जो फैसला आया था ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का सात जजों की बेंच का, तो कुछ लोग उस फैसले से खुश नहीं थे। उन लोगों का मानना था कि ये जो फैसला आया है ये संवैधानिक फैसला नहीं है, गैर संवैधानिक फैसला है। तो उन लोगों ने इस फैसले के अगेंस्ट में रिव्यू पिटीशन फाइल करी। रिव्यू पिटीशन या समीक्षा या जो राज्य याचिका है उसका वो मतलब ये है कि मैं आपको आसान शब्दों में बताऊं कि जो भी न्यायालय या जो भी कोर्ट एक जो निर्णय देती है अपना, उस निर्णय की उस पर पुनर्विचार करने के लिए, उसकी समीक्षा करने के लिए ये याचिका डाली जाती है कि भाई आपका जो फैसला है वो फैसला ठीक नहीं है, वो कानूनी तौर से कहें या ये कहें कि वो संवैधानिक तौर से वो ठीक नहीं है, उसको दोबारा से उसको देखा जाए। अगर उसमें कुछ कानूनी अड़चन हो, कानूनी तरीके से कुछ गलती उसके अंदर हो या कॉन्स्टिट्यूशनल कोई एरर उसमें रह गया हो, संविधान की व्याख्या ठीक तरीके से नहीं करी गई हो, उस पर दोबारा पुनर्विचार किया जा सकता है और कोर्ट करती है अगर ऐसा कुछ पाया जाता है। लेकिन चूंकि इस कोर्ट ने, इस सात जजों की जो हमारी सुप्रीम कोर्ट की जो बेंच थी, उन्होंने अगर वो फैसला आपने देखा होगा, मैं बार-बार आ, आ, आपके माध्यम से और कई आ, मीडिया के माध्यम से सब लोगों को मैं बता चुका हूँ कि भाई ये जो फैसला है एक बहुत डिटेल्ड फैसला है। इसमें कितने सारी जितनी भी पहले की जजमेंट जो सुप्रीम कोर्ट की थी वो सारी की सारी उन्होंने डिटेल वाइज कोर्ट करी है, उसके अंदर उनको सबको एक्सप्लेन किया है। और जितने भी जो संवैधानिक इसके अंदर प्रावधान है आर्टिकल 15 के, 16 के, 341 के, उन सबको उन्होंने प्रॉपर तरीके से एक्सप्लेन करा है। कहीं पे अब कहीं पे कोई फुल स्टॉप या बिंदु लगाने की भी गुंजाइश इस फैसले में नहीं है। इतना बढ़िया उन्होंने इस चीज को करा है। तो जब उनके पास ये ये पिटिशंस, बहुत सारी पिटिशंस अलग अलग लोगों ने अलग अलग फाइल करी और बड़े बड़े विद्वान लोगों ने बड़े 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 भयंकर जो बड़े संगठन है बाबा साहब के नाम के और अलग अलग किस ज्योतिबा फुले नाम से, मूल निवासी के नाम से, अलग अलग नाम से जो बहुत बड़े बड़े अपने आप को संगठन कहते हैं, उन लोगों ने और वाकई जो हमारे बड़े लोग हैं उन लोगों ने ये रिव्यू पिटिशन इसके अंदर फाइल करी इसके अगेंस्ट में कि भी ये फैसला गलत है, इसको इस पे दोबारा से पुनर्विचार याचिका करी जाए। और वो सातों की सातों जजों की बेंच, क्योंकि ये सेम बेंच के बेंच के सामने या सेम कोर्ट के सामने, आसान शब्दों में ये मैं कहूँ, वही इसकी सुनवाई करते हैं। तो उन्होंने ये पाया इसको देख करके कि इसमें कोई भी किसी तरीके का गलत नहीं है या कोई भी चीज ऐसी नहीं है जिसके ऊपर पुनर्विचार किया जाए, लिहाजा सिरे से उनकी सारी वो जो सारी की सारी पिटिशन है वो खारिज करी गई, खारिज कर दी। चार तारीख को जो ऑर्डर है सुप्रीम कोर्ट का आया। मैं दोबारा से पुनः सुप्रीम कोर्ट का और जिस बेंच ने ये जो निर्णय अपना दोबारा पुनर्विचार याचिका पे अपना निर्णय सुनाया, मैं दोबारा से honourable chief justice of India और उनके कंपेनियन जजेस जितने भी हैं उन सबका दोबारा से आभार व्यक्त करता हूं कि जो एक डिलेमा सोसाइटी में जो पैदा हो गया था, जो लोगों ने कर दिया था, उसको आपने दोबारा से ठीक कर दिया। और मेरा मानना है कि शायद अब सारा कुछ सिस्टम ठीक होना चाहिए, हो, हो भी जाएगा। और जहां तक आपकी बात है भाई, लोगों में DSC समाज में या वंचित वर्ग के लोगों में एक खुशी की लहर है। मैं वंचित वर्ग के लोगों को मुबारकबाद दूंगा कि भी उन लोगों को, उन लोगों की जो शंकाएं थी वो दूर हो, सुप्रीम कोर्ट ने दूर कर दी है। और तमाम उन लोगों को भी मैं मुबारकबाद दूंगा, साधुवाद दूंगा जिन्होंने इस लड़ाई को बड़े बीसों साल से जो लड़ रहे थे और इसको आंदोलन को चला रहे थे, लोगों को समझा रहे थे, और जो सही मायने में संविधान को लागू करने की जो बात थी वो मैं सोचता हूँ इस फैसले से जो बाबा साहब का सपना था, जो दूसरे हमारे महापुरुष हैं फुले साहब हैं, उनका जो सपना था कि भी जो जो हमारे लास्ट पायदान पे जो हमारे लोग हैं जिनके पास कुछ भी नहीं पहुंचा है, उन लोगों तक संविधान का जो प्रावधान है, जो रिजर्वेशन का प्रावधान है, जो एक उनको कंसेशनल जो प्रोविजंस है, स्पेशल प्रोविजंस जिनको बोलते हैं, वो जो है जिनके लिए उन लोगों तक ये शायद बात पहुंचेगी तो निश्चित रूप से संविधान लागू होगा। और संविधान लागू होगा तो जिन लोगों ने संविधान के लिए अपने आंदोलन लड़े, संविधान के लिए जिन्होंने अपनी कुर्बानी आदि बलिदान दिया, मैं सोचता हूं उन लोगों को ये बड़ा सलूट है सुप्रीम कोर्ट का जो इस फैसले के माध्यम से हमारे बीच में आया है। और दूसरा ये कि भाई ये आ, कोई ऐसी बहुत बड़ी, आ, आप ये मत समझिए इस चीज को कि बहुत बड़ी जीत है या कुछ हार है, ना तो ये हमारी जीत है और ना ही ये दूसरे लोगों की हार है। ये सही मायने में तो जो संविधान है उसकी जीत है।
लेकिन सर एक सवाल ये भी खड़ा होता है ना, जो संविधान बचाओ आंदोलन जिन्होंने पूरे देश में चलाया हुआ है, वही इसका विरोध कर रहे हैं।
देखो जो हाँ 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 जी हाँ जी हाँ, उन लोगों ने पर्टिकुलरली देखो मुझे बड़ा दुख है, हालाँकि हम बड़े दिनों तक साथ रहे और मैं अपने आप को आज भी अलग ऐसा नहीं समझता हूँ, लेकिन हालात इन लोगों ने ऐसे पैदा कर दिए कि इस चीज़ के बारे में वो कि ये बिल्कुल ही ऐसा हो गया है, ये ऐसा फैसला है कि इसने पता नहीं क्या कौन सी जंग हार गई या कौन सी वो जंग जिनके फेवर में उन्होंने जीत ली, ऐसा ऐसा में कुछ भी नहीं है।
तमाम लोग हैं सर, तमाम लोग हैं सर, वामसेफ के भी लोग हैं। जी जी।
ये तो संवैधानिक फैसला है इनफैक्ट सच्चाई में तो, और उन लोगों ने भी इसका स्वागत करना चाहिए था, क्योंकि उन लोगों की भी जो मंशा है, जो वो लोग काम कर रहे हैं कि संविधान के माध्यम से लोगों को जो एकत्रित करने का, एक करने का जो सपना हमारे पुरखों का था, उस आंदोलन को जो लोग लेकर के चल रहे हैं, हम ऐसा मानते थे कि भाई ये सही में इन लोगों की इंटेंशन जो है ना वो बहुत क्लियर है और ये हम सबको साथ लेकर चलने वाले, हम सब लोगों को भला करने वाले, या और जो दबाया पिछला जो हम नीचे भी समाज के जो लोग जो बिल्कुल रह गए उनको भी साथ लेकर चलने वाले ये लोग हैं। लेकिन मुझे लगा कि ये जो फैसला आया, इस फैसले ने एक ऐसा कर दिया कि बहुत लोगों की आँखें खोल दी। हम लोग भी उसमें शामिल हैं, हमारी भी आँखें बंद थी और हम आँख बंद करके इन लोगों के साथ थे, काम कर रहे थे। तो उस चीज़ का जो है ना निर्णय आने से हमें पता लगा कि भाई ये लोग जो है ना आ, ये लोग आ, कितना इसका विरोध बात संविधान की करते हैं, संविधान लागू करने की बात करते हैं, लोगों को अधिकार दिलाने की बात करते हैं, और जब अधिकार देने की बात होती है तो आप विरोध में उतर जाते हैं। आप ऐसे विरोध में उतरे हैं, मैं बार बार कह रहा हूं कि जब बाबा साहब को 1932 में जब अधिकार मिले तब इतना विरोध यहाँ की शासक जातियों ने नहीं करा। जो ये फैसला 1 अगस्त 2024 का जो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का आया, उसमें हमारे ही लोगों ने इसके विरोध में खड़े हो गए। जो जो इसको जिन्होंने देखा भी नहीं, पढ़ा भी नहीं, बस मात्र विरोध करना है कि ये गलत फैसला है, और तमाम तरह के एलिगेशंस लगा रहे हैं कि भाई ये सरकारी फैसला है, ये किस, दूसरी किसी पार्टी उसने लिखवाया हुआ है, ये इसने लिखवाया हुआ है, और ऐसे ऐसे लोग हमारे तर्क दे रहे हैं जिनका मतलब कोई बेस नहीं, हिसाब किताब नहीं, इस टाइप से वो तर्क दे रहे हैं। और ये तर्क नहीं, ये कुतर्क होते हैं। और मैं सोचता हूँ कि इस चीज़ के लिए ये एक जो बड़ी मुश्किलों से हमारे पुरखों ने एक जो मेल मिलाप का एक नज़दीक लाने का सबका कार्यक्रम था, ये लोग इस चीज़ के गुनहगार माने जाएंगे कि समाज को तोड़ने का जो कार्यक्रम है, ये नाम जोड़ने का ले रहे हैं और काम तोड़ने का कर रहे हैं। इनकी दोनों चीजें जो है ना सब इनको पता लग रही है। अब लोग ये जब आएंगे इस फील्ड में, लोगों से बात करेंगे तो लोग इनसे पूछेंगे, ये वंचित वर्ग के लोग पूछेंगे, DSC समाज के लोग पूछेंगे कि आप किस कौन सा संविधान लागू करना चाहते हो। बाबा साहब साहब के संविधान में तो सबके लिए प्रावधान है, हैं? और आप आपके संविधान में कौन, आपका कौन सा संविधान है जिसका आप विरोध, जिन ये सुप्रीम कोर्ट के निर्णय का जो आप विरोध कर रहे हैं, इनसे लोग पूछेंगे, इनको बख्शेंगे नहीं। वो समझदार हो गए, जानकार हो गए, उनको पता लग गया कि ये लोग किसकी बात कर रहे हैं। ये लोग बात करते बहुजन की और काम करते सिर्फ एक, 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 एक दो जातियों के लिए, ये बात करते मूल निवासियों की है और काम करते सिर्फ एक दो लोगों का।
इन्होंने यही कार्यक्रम चला रखा है। इसलिए इस समाज में अगर बंटवारा करा संविधान लागू होने के बाद, तो ये जो लोग जो विरोध कर रहे हैं इसका, इसके लिए वो जिम्मेवार हैं, चाहे वो किसी भी परिस्थिति में कर रहे हैं, चाहे वो किसी भय के कारण कर रहे हैं, किसी डर के कारण कर रहे हैं, या उनके ऊपर कोई पॉलिटिकल दबाव है, या उनके पास उनके ऊपर किसी तरीके का प्रेशर है, वो एक अलग बात हो सकती है। लेकिन जो भी कारण है उसके परिणाम इन लोगों को भुगतने पड़ेंगे। जो इन्होंने समाज को बांटने का काम कर दिया, ऐसे बांटने का काम तो हमारे समाज को दुश्मनों ने भी नहीं करा।
लेकिन सर फिर माया मायावती ने भी हरियाणा की रैली में भी इसका वर्गीकरण का विरोध किया है।
देखो बहन जी तो जो है ना शुरू से ही पहले दिन से ही विरोध में आ गई। फैसला आया तो एक घंटे के बाद ही उन्होंने सभा कर दी। हालांकि बहुत सारे निर्णय ऐसे आए जो मैं पहले भी बता चुका हूँ भाई, जो ये जो इकोनॉमिक आधार पे दिया गया जो अनकॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन था, जो आर्टिकल जो कॉन्स्टिट्यूशन में 103 जो अमेंडमेंट किया गया, जिसमें जो उनको जनरल कैटेगरी के गरीब लोगों को जो है ना ये दिया गया ईडब्ल्यूएस का जो प्रोविजन था, है ना, उसमें बहन जी ने समर्थन दिया, जबकि वो गैर संवैधानिक है। उसमें तो कोई कूद करके नहीं आया, किसी ने भी आंदोलन नहीं लड़ा, कोई सड़कों पर नहीं आया। जितने भी ये जो शास्त्री हैं, चाहे वो समाज शास्त्री, राजनीतिक शास्त्री, मैं इन सबको शास्त्री की संज्ञा देता हूँ। और कुछ आपके मीडिया के लोग हैं वो भी शास्त्री मीडिया, जैसे गोदी मीडिया है ऐसे ही एक शास्त्री मीडिया जो गलत गलत न्यूज दिखा रहा है, लोगों से गलत गलत क्वेश्चन पूछ रहा है, लोगों के बारे में गलत बता रहा है, उन लोगों को भी मैं बता रहा हूँ कि आप लोगों भी जो इसमें समाज को तोड़ने का और बांटने का जो काम किया आप लोगों ने, आप लोगों से भी कभी जब आप समाज में जाएंगे तो लोग आपसे भी क्वेश्चन करेंगे, पूछेंगे कि आपने ये क्वेश्चन कहाँ से उठाए, आपने तो समाज को ठीक करने का काम करना चाहिए था, है आप लोगों को तो लोग समाज को सच बताना चाहिए था, और आप लोगों ने भी जातिग्रस्त होकर के, मतलब ये जाति का भूत आपके दिमाग से भी निकला नहीं है आप लोगों के। आप लोग कितने प्रोफेसर बन गए हो, इंजीनियर बन गए हो, डॉक्टर बन गए हो, मीडिया में आ गए हो, लेकिन अपनी जाति को आपने कस के पकड़ा हुआ है। आपने बुद्धा को भी अपना लिया, आपने फूले साहब को भी देख लिया, आपने साहू जी महाराज की बात करते हो आप लोग, हैं सारी चीजों की इनकी बात करते हो। और जब इनकी थ्योरी को इम्प्लीमेंटेशन करने की बात आती है, इनकी विचारधारा को इम्प्लीमेंटेशन करने की बात आती है, इनके कहे हुए को संविधान में लागू हुई चीज को जब लागू करने की बात आती है, जो वंचित रह गए हैं लोगों को, उन लोगों की शिक्षा, उन लोगों को नौकरी, उन लोगों को रिप्रेजेंटेशन की बात आती है, तो तुम सारे के सारे जातिवादी हो जाते हो। फिर तुम्हारा बुद्धिज्म कहाँ चला जाता है, फिर तुम्हारा फूले का आंदोलन कहाँ चला जाता है, फिर साहू जी महाराज की बात कहाँ चली जाती है, जिसका आप उदाहरण देते हो। खासतौर से मैं बता रहा हूं कि बामसेफ के लोग जो बोलते थे, कैडर कैंप दिया करते थे कि जब साहू जी महाराज ने 1902 में अपने यहाँ पे रिजर्वेशन लागू करी, तब लोगों ने विरोध किया। तो ये बताते हैं बामसेफ के लोग कि साहू जी महाराज उन लोग जो विरोध कर रहे थे उनको घोड़े के यहाँ घुड़साल में लेकर गए, वहां पर उन्होंने दाना चने चने डाल दिए, और जब वहां चने डाल दिए तो घोड़े खोल दिए। ये उदाहरण देते हैं ये बामसेफ के लोग सारे कि वो घोड़े खोल दिए तो जो तगड़े घोड़े थे, मजबूत घोड़े थे, वो सारा चारा चर गए, और जो कमजोर घोड़े थे उनको पीछे कर दिया, हटा दिया मार करके, तो वे घोड़े पीछे हट गए, वो कमजोरी रह गए। तो साहू जी ने तब बताते हैं कि साहू जी ने कहा कि देखो जो कमजोर घोड़े हैं उनके लिए स्पेशल प्रोविजन होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। ये उदाहरण साहू जी महाराज का देते हैं और बात ये ब्राह्मणवादी करते हैं। ऐसे अंग्रेज, एक अंग्रेज ने कहा, एक लिखा है जो आजादी के आंदोलन में गांधी जी के बारे में बोलते हो कि गांधी जी जो है ना बात करते हैं किस चीज की, कि अहिंसा की। गांधी जी के जी हम अहिंसक अहिंसा आंदोलन, लेकिन वो माहौल क्रिएट कर देते हैं, अहिंसक माहौल क्रिएट कर देते हैं। तो ये बात बुद्धा की करते हैं, ये बात साहू जी महाराज करते हैं, बात ये आ, इनकी जो हमारे और महापुरुष हैं उनकी करते हैं। लेकिन बात जब इनका जो ये जो फैसला लागू करने का आता है तो ये बात जातिवादी करते हैं। सबसे बड़े जातिवादी लोग, इनकी मानसिकता अभी भी जो लोग लगे हुए हैं उनकी मानसिकता जातिवादी है। जब तक वो जातिवाद को नहीं छोड़ेंगे, बहन जी जब तक इससे बाहर नहीं निकलेगी, हो सकता है कि बहन जी की मजबूरी रही हो, भाई यूपी में बहन जी लगभग लगभग बाहर हो गई है। हालांकि हमें इस चीज का दुख है, हमारी नेता है वो, और उस पार्टी को बनाने में हम लोगों ने भी, हमारे समाज ने भी, DSC समाज के बहुत सारे लोगों ने बहुत बड़ा योगदान दिया है। हम इसको भूल नहीं सकते, कैसे भूल जाएंगे इसको। तो उसको एक ऐसे ऐसे मोड़ पर लाकर खड़ा कर दिया है कि बिल्कुल सारा कुछ खत्म होगा, उसका हमें दुख है। अब आप किस कारण से आपने इसको, इसके विरोध में आ गए, किस कारण से आपने अनाउंस कर दिया कि आप पार्टी छोड़ के आप चले जाओ जो उसको समर्थन करते हो, ये मैं सोचता हूँ एक, एक जो है ना दुर्भाग्यपूर्ण है। और क्या मजबूरी है उनकी, ये तो वो बेहतर जानती हैं। हालांकि वो जो नेता तो हमारा वो होता है, नेता तो दूरगामी जो परिणाम देखता है वो नेता होता है। इनको चाहिए था कि देखना चाहिए था कि जब ये फैसला आया, अगर ये लोग इसका समर्थन करते, अभी कौन सा मिल जाएगा DSC समाज को, ये हम जिनके फैसला आया, ये एक प्रावधान किया गया है, ये बताया गया कि भाई जो राज्य हैं वो अपने अपने राज्य में ऐसा कर सकते हैं, स्पेशल प्रोविजन इन लोगों को बना सकते हैं जो वंचित वर्ग के लोग जो रह गए हैं। अब ये कहा ही तो है, मिला कोई है, और ये लोग सबके सब ऐसे बाहर निकल कर आ गए हैं, मतलब लोगों को इस हद तक इन्होंने जो है ना कमेंट्स करे हैं, गालियां दी हैं कि
लोग तो यहाँ तक कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट जो है उन लोगों को अखरोट दे रही है खाने के लिए जिनके दांत ही नहीं है।
हाँ। नहीं तो इसका मतलब ये है ना कि भाई जिनके दांत नहीं उनको अखरोट दे रही है।
हम्म।
तो ठीक है, सुप्रीम कोर्ट का धन्यवाद दोबारा से मैं आपके माध्यम से करूं कि कम से कम ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने तो सुध ली कि भाई इतने सारे दिनों तक जो है ना जितनी पार्टी आई उन्होंने तो देखा नहीं, वो देख नहीं पाए, किसी ने कोशिश भी शायद करी होगी तो इम्प्लीमेंट नहीं हो पाई।
हम्म। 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 हम्म।
और मैं आभार व्यक्त करूंगा हमारे चीफ जस्टिस साहब का और उनके जो इतने भी साथी जजेज हैं जिन्होंने इतनी बढ़िया व्याख्या करी और जितने इससे पूर्व फैसले थे सुप्रीम कोर्ट के उन सबको उन्होंने डिस्कस किया गया है ना, जितने जो मंडल का फैसला था वो भी इसमें डिस्कस किया गया और दूसरे फैसले तो सारे के सारे इसके अंदर डिस्कस करे गए।
हम्म।
और मैं बार बार एक चीज को मैं दोहरा रहा हूं, मैं फिर आपके माध्यम से दोहराता हूं आज इस फैसले में कि इस फैसले में जो जस्टिस बी आर गवई साहब हैं उन्होंने जो लिखा है वो एक नजीर है। वो हमारे जो शेड्यूल कास्ट के लोग हैं, बैकवर्ड समाज के लोग हैं या एसटी के जो लोग हैं, उन सब ने और जो खास तौर से स्टूडेंट्स हैं उन सब ने और जो लीगल फ्रेटर्निटी के लोग हैं उन सब ने उसको जरूर पढ़ना चाहिए कि हमारे पुरखे क्या चाहते थे, क्या उनका आंदोलन था, वो सारे का सारा उन्होंने डिटेल में और सुप्रीम कोर्ट के क्या क्या जो फैसले इससे पहले हैं वो सारे डिटेल में डिस्कस करे गए हैं। इसको पढ़ें और अपनी जानकारी को जो है ना बढ़ाएं।
और जो अखरोट की बात है तो अच्छी बात है तो अखरोट खाने की अगर सुप्रीम कोर्ट दे रहा है तो अखरोट खाने चाहिए। मुझे लगता है कि जिसने भी ये कौन ऐसा बोल रहा है मेरे को तो मालूम है नहीं, लेकिन हो सकता है किसी ने ज़्यादा अखरोट खाने को मिल गए होंगे तो दांत उनके मजबूत हो गए होंगे। तो भाई अगर दांत मजबूत हो गए हैं तो आप अखरोट ही खाओ, आप कम से कम अब लोगों का हक तो खा, मत खाओ, कम से कम जो दूसरे लोगों का है संवैधानिक अधिकार है उसको तो आप मत, उसकी तरफ तो आप अपनी गंदी निगाह मत देखिए। ये जो दांत आपने अखरोट खा के पहने कर लिए हैं वो कम से कम ये जो दूसरे समाज के लोग हैं इनका, इनकी तरफ तो मत जाइए, उनका खून चूसने के बाद तो मत कीजिए आप। बेहतर है कि उन लोग भी, दूसरे लोग भी अखरोट खाएंगे तो उनके भी दांत आएंगे, उनके दांत आएंगे तो फिर वो भी अपना हक ठीक से खा पाएंगे और उनके भी दांत अच्छे हो जाएंगे तो वो आपके साथ खड़े हो जाएंगे, आपकी ताकत डबल हो जाएगी और जो भी आप आंदोलन लड़ोगे वो मजबूती से लड़ोगे और कामयाब होगे। मैं तो ऐसा मानता हूँ इस चीज़ के लिए। और इस, इस फैसले के माध्यम से मैं दोबारा से उन तमाम लोगों का आभार व्यक्त करता हूँ, धन्यवाद करता हूँ, मुबारकबाद उन लोगों को जिन लोगों ने इस आंदोलन के अपने अंदर अपनी आहुति दी, जो लोग इसको लागू करवाने में लगे हुए हैं। खास तौर से मैं सबसे पहले पंजाब सरकार का आ, आ, आभार व्यक्त करूंगा, धन्यवाद करूंगा कि उन्होंने सबसे पहले उन्होंने ये पिटिशन इसमें फाइल करी थी सुप्रीम कोर्ट में कि भाई ये जो आ, कोटा इन कोटा है, रिजर्वेशन विद रिजर्वेशन जो है, इसको लागू करा जाए, क्योंकि इसके परिणाम अगर हम देखें पंजाब से, हरियाणा से, आंध्र प्रदेश से, तो इतने बढ़िया परिणाम आए हैं, इतने लोग पढ़ लिख करके आगे आए हैं, इतने लोग सर्विसेज में आए हैं, इतने ज्यादा आकर के मजबूत हुए हैं, उन्हीं की वजह से तो है कि जो आंदोलन जो थोड़ा बहुत हमारा जमीन पे दिखाई दे रहा है, ये मजबूत आंदोलन किसकी वजह से दिखाई दे रहा है? वो सब के सब जो लोग आए हैं, तब अगर वो सब लोग अब तक आगे नहीं आ पाते, वे सब लोग पिछड़े पड़े रहते, तो बाबा साहब का आंदोलन कहाँ पर जो है ना इस, इसमें चल पाता, साहू जी महाराज का आंदोलन कहाँ चल पाता, फूले साहब का आंदोलन कैसे चल पाता, अगर वे सब मजबूत नहीं होते तो। वे सब मजबूत हुए हैं और ये होना चाहिए फैसला, ये लागू होना चाहिए। और जो लोग इसके विरोध में हैं, मैं उनसे भी आपके मार्फत कहना चाहूंगा कि भाई आप लोगों को भी अब कम से कम इस फैसले को मान लेना चाहिए और मान करके जिनके फेवर में फैसला है उनका साथ सहयोग करना चाहिए। और ये जो फैसला आया है, जिनकी आप, जिनको मुबारकबाद भी है, मैं उनको आगाह भी आज आपके माध्यम से करना चाहता हूं कि ये फैसला आना ही काफी नहीं है। अब जिन लोगों के फैसला जिनके फेवर में आया है, उन लोगों की जिम्मेवारी बढ़ गई है, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ज्यादा हो गई है कि वो अपने समाज को जागृत जनजागृत करे और आंदोलन के लिए भी तैयार करे कि जो जो राज्य में जिन जिन की भी सरकार है उन सरकारों को विवश करें, उनके ऊपर दबाव बनाएं कि इस संवैधानिक फैसले को वो लागू करें। ये जिम्मेवारी अब जिनके फेवर में आया है, जो जितनी भी जातियां इसके अंदर है, चाहे खटीक है, धानुक है, है ना, डोम है, डुमार है, और जो छत्तीस जितनी भी जातियां वाल्मीकि जाति है, इस जाति के जितने भी जानकार लोग हैं, ये उनकी जिम्मेवारी हो गई है कि वो अपनी जाति के लोगों को जागृत और जनजागृत करके इस आंदोलन में लगाएं।
इस आंदोलन में लगा करके अपनी सरकारों को मजबूर करें कि इस फैसले को वो अपने यहाँ लागू करें, ताकि इस फैसले का जो है ना लोगों को लाभ मिल सके, वो पढ़ाई में ज्यादा आगे आए, वो नौकरी में ज्यादा आगे आए और वो पॉलिटिक्स में ज्यादा आगे आए। हम चाहते कि नेता भी हमारे अपने हों जो हमारी बात रख सकें, पार्लियामेंट में हमारी बात रख सके, हमारे हक और अधिकारों को सुरक्षित कर सके। हम चाहेंगे आगे आने वाले टाइम में हम दूसरों के नेताओं को अपना नेता नहीं करेंगे, हम अपने नेता लेकर के आएंगे जो हमारी बात करेगा, हम उसके साथ इसमें करेंगे, वो कोई भी हो।